क्या आप जानते हैं कि हाइना जिसे हम अक्सर जंगल का क्लाउन कहते हैं, वास्तों में कितना खतरनाक शिकारी होता है? एक ऐसा जीव जिसकी हंसी सुनते ही शिकारियों के पसीने छूट जाते हैं। आज हम जानेंगे इस अद्भुच शिकारी की डरावनी कहानी जिसने अपने जीवन को जीवित रहने की एक रोमान्चक कथा बना दिया है। हाइना, ये नाम सुनते ही मन में एक डरावना चित्रन आता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस नाम के पीछे कितनी रहस्य मय और खौफनाक कहानिया छुपी हुई है। आईए, अब हम जानते हैं कि इस खौफनाक शिकारी का जीवन कैसे शुरू होता है। हमेशा इनकी मान के पास मन राते रहते हैं लेकिन हाइना की मादा अपनी निडरता से अपने बच्चों की रक्षा करती है। वह अपने नुकीले दातों और ताकतवर जबड़ों का इस्तेमाल करती है जिससे शिकारी भी डरते है। हाइना के जीवन का सबसे खतरनाक समय होता है जब ये बच्चे मान से बाहर निकलते हैं। शुरू होता है उनका असली संगर्ष। छोटे हाइना को खुद के लिए खाना ढूंडना और शिकारी ओसे बचना पड़ता है। हाइना का जुन्ड जिसे क्लान कहा जाता है एक साथ मिलकर शिकार करता है। ये सामुहिक शिकार की तक्नीक अपनाते हैं, जिससे बड़े से बड़े शिकार को भी घेर कर मार गिराते हैं। हाइना का शरीर भी विशेश रूप से बना होता है। इनके मजबूत जबड़े और लुकीले-दांत किसी भी हड़ी को चूर-चूर कर सकते हैं। इनके शरीर पर मोटी और कठोर त्वचा होती है, जो उन्हें लडाई में चोटों से बचाती है, लेकिन हाइना के जीवन का संगर्ष यहीं खत्म नहीं होता, इन्हें अपने ही क्षेत्र में अन्य हाइना जुंडों से भी लड़ना पड़ता है, हाइना के जुंड में एक मादा प्रमुक होती है जो अपने जुंड का नेत्रित्व करती है ये मादा अपने क्षेत्र की रक्षा के लिए अपने जुंड को संगठित करती है और अन्य जुंडों के साथ मुकाबला करती है हाइना का जीवन संघर्ष और खौफ से भरा होता है इन्हें हर समय शिकारियों से बचना, अपने जुंड की रक्षा करना और खुद का पेट भरने के लिए शिकार करना पड़ता है इनकी हसी सुनने में भले ही डरावनी लगती हो, लेकिन यह उनकी संचार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होती है हाइना अपने जुंड के सदस्यों के साथ समवाद करने के लिए हसी, चिलाहट और अन्यध्वनियों का उपयोग करते है हाइना का सबसे बड़ा दुश्मन होता है शेर शेर और हाइना की लड़ाई अक्सर जंगल में देखी जाती है शेर हाइना के शिकार को चुराने की कोशिश करते हैं और हाइना अपने शिकार की रक्षा के लिए शेरों से मुकाबला करते है यह संघर्ष, जीवन और मृत्यू की लड़ाई होती है, जिसमें दोनों पक्ष अपनी पूरी ताकत लगाते हैं हाइना की जीवन रक्षा तक्निकें भी बहुत अनोखी होती है यह शिकारी न सिर्फ खुद का शिकार करते हैं, बलकि मरे हुए जानवरों के अवशेश भी खाते हैं इनका पाचन तंत्र बहुत मजबूत होता है, जिससे यह किसी भी प्रकार का मांस पचा सकते हैं हाइना का जीवन एक कभी न खत्म होने वाला संघर्ष है जन्म से लेकर मृत्यु तक हर पल इन्हें अपने अस्तित्व के लिए लड़ना पड़ता है शिकारियों से बचना, शिकार करना, अपने जुंड की रक्षा करना और अन्य जुंडों से मुकाबला ये सब इन्हें एक सच्चे युद्धा बनाते हैं तो अगली बार जब आप जंगल की यात्रा करें और हाइना की हंसी सुनें तो याद रखें कि आप एक ऐसे जीव को सुन रहे हैं जो हर पल अपने जीवन के लिए संघर्ष कर रहा है उसकी ये हंसी वास्तव में जीवित रहने की एक खौफनाक कहानी है आपका धन्यवाद आपने इस रोमांचक यात्रा में हमारा साथ दिया अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक और रहस्य मय और रोमांचक कहानी के साथ तब तक के लिए, अलविदा